जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Sagar Gupta, desire to learn में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि अपन CURRENT AFFAIRS वीकली बेसिस पे भी रिवीजन करते हैं और अगर आप डेली बेसिस पे CURRENT AFFAIRS नहीं पढ़ पाते हैं तो ये भी सीरीज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है। बाकी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप डेली बेसिस पे CURRENT AFFAIRS पढ़िए। ट्वेंटी मिनट्स आप CURRENT AFFAIRS को दोगे तो आप हंड्रेड परसेंट स्कोर करने में सक्षम रहोगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और ये है वीक टू के CURRENT AFFAIRS. इसमें जानेंगे अपन इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और डॉट्स को भी कनेक्ट करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और डॉट्स को कनेक्ट करते हैं। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के लिए। Which song wins best song at Golden Globe Award twenty twenty three? तो ये जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नाटो नाटो। ठीक है, अगर हम पूरी डिस्कशन करते हैं इस पर थोड़ा सा डीप डिस्कशन करेंगे। पहले मैं आपको बताऊंगा अवार्ड्स अवार्ड्स के बारे में कि कौन कौन से किस टाइप्स के अवार्ड होते हैं। देखो, ऑस्कर अवार्ड तो आप सभी ने सुना होगा, ये किस लिए दिया जाता है? ये दिया जाता है बेसिकली मूवीज़ के लिए। ठीक है, और एमी अवार्ड सुना होगा, एमी अवार्ड भी सुना होगा, ये दिया जाता है टेलीविज़न, ठीक है, टेलीविज़न के जो सीरियल्स वगैरह होते हैं या जो अभी सीरीज चलती हैं, ठीक है, उसके लिए दिया जाता है एमी अवार्ड। अगर मैं आपसे बात करूं, आपने सुना होगा ग्रैमी अवार्ड, ठीक है, ग्रैमी अवार्ड किसे दिया जाता है? ये दिया जाता है भाई सिंगर्स को। ठीक है, आपने वो गाना सुना होगा हनी सिंह का, दुआ करो मेरे लिए ग्रैमी ले आऊंगा, तो वो है सिंगिंग से रिलेटेड। ये मैंने आपको इसलिए बताया, आपके AFCAT में पूछे जा सकते हैं। अब आपको ये क्वेश्चन आएगा कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? तो गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिया जाता है मूवीज में भी, ठीक है, मूवीज में भी दिया जाता है, ये दिया जाता है टेलीविजन में भी, ठीक है, और दिया जाता है ये सॉन्ग्स में भी, ठीक है, सॉन्ग्स में भी दिया जाता है। अगर मैं आपसे बात करूं सॉन्ग्स की कैटेगरी में किसको चुना गया है, तो वो चुना गया है नाटो नाटो को। ठीक है, नाटो नाटो, जिसका हिंदी वर्जन क्या है? नाचो नाचो, है ना। अगर मैं आपसे बात करूं कि नाटो नाटो ने किसको बीट कर दिया है, ये बहुत बड़ी उपलब्धि रही भारत के लिए, उसने बीट कर दिया है टेलर स्विफ्ट के गाने कैरोलिना को और लेडी गागा को भी बीट कर दिया है। देखो, लेडी गागा जो कि यू एस के हैं और रियाना के आपने सॉन्ग सुने होंगे, उन्हें भी बीट कर दिया है। तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि रही भारत के लिए। ठीक है, ये जानना आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट था और मैंने काफ़ी डीपली डिस्कस करके आपको समझाने की कोशिश करी है। अगर मैं आपसे बात करूं कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड, ये इसकी स्थापना कब हुई थी, फर्स्ट कब दिया गया था, तो ये दिया गया था नाइनटीन फोर्टी फोर में। ठीक है, अब और कौन सी फील्ड में दिया जाता है? ये मूवीज़ में दिया जाता है, टेलीविज़न सीरियल्स में और सॉन्ग्स पे, है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। और बेस्ट मूवी किसको मिली है, ये अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें तो बेस्ट मूवी मिली है the fable, the Fabelmans, ठीक है, the Fabelmans. और सीरीज कौन सी मिली है, तो सीरीज मिली है House of the Dragons, House of the Dragons. तो ये आपको पता होना चाहिए, काफी इंपॉर्टेंट चीजें अपन ने यहाँ पे डिस्कस करी है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, World Spices Congress twenty twenty three will be held in which city? ये कहाँ पे होने वाली है? ठीक है, ये होगी फैब में। तो अगर मैंने आपको बताया था कि फैब में अगर कोई भी होगा ना इवेंट तो वो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये होगी कहाँ पे? मुंबई में, ठीक है, मुंबई में होगी। और इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है विजन ट्वेंटी थर्टी, ठीक है, विजन ट्वेंटी थर्टी। और एस से इन्हें इनने डिनोट किया है सस्टेनेबिलिटी, पी से किया प्रोडक्टिविटी, आई से किया इनोवेशन, सी से किया कोलेबोरेशन, ई से किया एक्सीलेंस, एस से किया सेफ्टी। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछ लें आई से तो आपको आई का भी पता होना चाहिए, सी का भी पता होना चाहिए, सब चीज़ का यहाँ पे पता होना चाहिए। तो ये इसका, ये देखिए, ये सब इसकी थीम है। और अगर मैं आपसे बात करूँ कि मुंबई में ही क्यों हो रहा है, अच्छा मुंबई में ही क्यों हो रहा है और इस मीटिंग में होगा क्या? इस मीटिंग में होगा एक्सपोर्ट इंपोर्ट। देखो जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हैं ना उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एक मीटिंग है, ठीक है। तो जितने भी एक्सपोर्टर इंपोर्टर हैं इस स्पाइसेस के, तो वो यहाँ पे शामिल होने वाले हैं। अगर मैं आपसे बात करूँ महाराष्ट्र मुंबई में ही क्यों हो रही है, देखो क्योंकि लीडिंग स्टेट लीडिंग स्टेट अगर हम स्पीसेस स्पाइसेस का बात करें तो वो कौन सा है? वो है महाराष्ट्र, ठीक है, ये आपको पता होगा। अगर मैं आपसे बात करूं कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ टर्मरिक कौन सा स्टेट है, तो वो भी है महाराष्ट्र, ठीक है, टर्मरिक का हल्दी है ना। और आपको जैसा पता होगा कि जी I tag भी अब भी रिसेंटली मिले थे, है ना, जी I tag एक हल्दी को मिला था, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अब स्पाई स्पाइसेस बोर्ड स्पाइसेस बोर्ड के बारे में आपने सुना होगा, इसकी स्थापना हुई थी कब? इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन एटी सेवन में, ठीक है, नाइनटीन एटी सेवन में हुई थी। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है, तो ये आता है ministry of commerce and industry के अंदर, ठीक है, ministry of commerce ministry of commerce and industry, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन सा स्टेट बना है जो इमर्ज हुआ है top investment destination in India, तो ये आपको बताना है मुझे। तो ये बना है गुजरात और राजस्थान, ठीक है, गुजरात और राजस्थान में सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आने वाला है और टॉप डेस्टिनेशन है किसका? इन्वेस्टमेंट का। अभी रिसेंटली आपको पता है प्रवासी भारतीय दिवस हुई हुआ था, कहाँ पे हुआ था? मध्य प्रदेश में, इंदौर में। तो यहाँ पे पाँच सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट आया एक सिंगापुर कंपनी के द्वारा, ठीक है। तो ये देखिए एक इन्वेस्टमेंट ये भी आ चुका है। अगर मैं आपसे बात करूं कि अच्छा राजस्थान में क्या हुआ था, राजस्थान में एक मानगढ़ धाम, ठीक है, इसे नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया था, ठीक है, नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया था। तो अगर आपसे पूछ लें ये कहाँ पे है, तो ये है राजस्थान में, ठीक है। इसमें आपको और कुछ नहीं जानना, काफ़ी ज़्यादा स्टेट्स हैं तो ज़्यादा डीप में हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि कौन सी कंट्री ने टॉप किया है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स को। तो ये किया है किसने? ये किया है जापान ने। जापान हर बार ही टॉप कर रहा है, आपको पता ही है। इसमें कितनी वीज़ा फ्री कंट्री है? तो इसमें है टोटल एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे ग्लोबल डेस्टिनेशन यहाँ से वीज़ा फ्री है। अगर मैं आपसे बात करूँ इंडिया की रैंक डेफिनेटली आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट इंडेक्स है और इससे क्वेश्चन आता भी है। तो इंडिया की रैंक क्या है? इंडिया की रैंक है एट्टी फिफ्थ, ठीक है, एट्टी फिफ्थ है इंडिया की, और हर बार इंडिया की अस्सी से पचासी तक ही रैंक घूमती रहती है। अगर मैं बात करूं इंडिया की कितनी डेस्टिनेशन है टोटल जो वीज़ा फ्री है तो वो है उनसठ, ठीक है। और देखो आप जापान की कितनी है, एक सौ तिरानवे। जब अगर अपन इसको बीट करेंगे जब पहुंच पाएंगे टॉप पे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं सेकंड और थर्ड नंबर पे कौन रहा, तो सेकंड पे रहा सिंगापुर और उसके साथ उसने ज्वाइंट रहा साउथ कोरिया ने, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं कि अभी आपको पता होगा आर्टोन, आर्टोन का भी एक इंडेक्स आया था, ठीक है, उसमें इंडिया की रैंक क्या थी? उसमें थी इंडिया की रैंक सत्तासी। मैंने आपको कहा ना अस्सी से नब्बे ही हर उसमें इंडेक्स में पासपोर्ट की रैंक रहती है, तो आप कंफ्यूज मत होना, अगर अस्सी वाला नंबर आए तो आप उसे टिक कर देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। So the next question is who has been named as the first female pilot of India to pilot Sukhoi fighter. ये उड़ाने वाली हैं सुखोई फाइटर और ये बन चुकी हैं first female pilot of India. तो ये कौन है? ये हैं अवनी चतुर्वेदी जी। अगर मैं आपसे बात करूं ये रिसेंटली कहाँ पे है, ये है कहाँ पे? वीर गार्जियन। वीर गार्जियन एक्सरसाइज कहाँ पे हो रही है? वीर गार्जियन एक्सरसाइज हो रही है जापान में। जापान में क्यों हो रही है? क्योंकि इंडिया और जापान मिलके ये होस्ट कर रहा है, ठीक है। इंडिया और जापान के बीच में ये एक्सरसाइज है। और धर्मा गार्जियन आपको पता ही होगा, धर्मा गार्जियन किसके बीच में होती है? इंडिया और जापान के बीच में। बट ये कौन सी एक्सरसाइज है? ये है आर्मी की एक्सरसाइज। और ये है कहाँ की? ये है एयरफोर्स की एक्सरसाइज। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the range of Prithvi second missile. Prithvi two missile की रेंज पूछी गई है आपसे, तो इसकी रेंज कितनी है? इसकी रेंज है two fifty to three fifty kilometres. अगर मैं आपसे बात करूं रिसेंटली इसको कहाँ से इसका टेस्ट लॉन्च किया गया है, तो इसका लॉन्च किया चांदीपुर उड़ीसा से, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा। एंड अगर मैं आपसे बात करूं कि कितने वेरिएंट्स है पृथ्वी के, तो थ्री वेरिएंट्स है पृथ्वी मिसाइल्स के। और ये एक बैलिस्टिक मिसाइल है और इसकी वॉरहेड कैपेसिटी कितनी है? इसकी वॉरहेड कैपेसिटी है पाँच सौ किलो की, ठीक है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अच्छा, इस टाइप की बैलिस्टिक मिसाइल कौन कौन सी कंट्री के पास है? तो वो है रशिया, ठीक है, यू एस ए, ठीक है, चाइना, ठीक है, नॉर्थ कोरिया और अपना प्यारा भारत, ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रवासी भारतीय दिवस first celebrated in which year. देखो प्रवासी भारतीय दिवस का आपको सब चीज़ें यहाँ पे पता लगने वाली है। अगर हम बात करें ये सेलिब्रेट किया जाता है नौ जनवरी को, ये किस किस लिए सेलिब्रेट किया जाता है? ये सेलिब्रेट किया जाता है commemorate the return of Mahatma Gandhi from South Africa to Mumbai on ninth January nineteen fifteen. अगर आपसे पूछ लें कि नाइनटीन फिफ्टीन में गांधी जी आए थे, कहाँ से आए थे? साउथ अफ्रीका से कहाँ आए थे? मुंबई, बॉम्बे, ठीक है, बॉम्बे आए थे नौ जनवरी को, इसलिए प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगर मैं आपसे बात करूं ये कब से मनाया जा रहा है, तो ये मनाया जा रहा है टू थाउजेंड थ्री से, ठीक है। तो ये आपको मिल गया आपके जवाब, है ना। अगर मैं आपसे बात करूं ये है सेवनटीन्थ एडिशन, ठीक है, सेवनटीन्थ एडिशन है ये। और ये कौन होस्ट कर रहा है? ये होस्ट कर रहा है इंदौर मध्य प्रदेश, ठीक है, इंदौर मध्य प्रदेश। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये इसकी थीम क्या है, इसकी थीम है diaspora reliable partner for Indian progress in Amrit Kaal, ठीक है, इन अमृत काल। आपको ये थीम भी याद रखना है। अगर मैं आपसे और चीज़ें डिस्कस करते हैं, थोड़ा डीप में जाते हैं, थोड़ा सा डीप में इससे ले लेते हैं। चलो और क्या बता सकता हूँ मैं, चलो यहाँ के चीफ गेस्ट कौन रहेंगे? चीफ गेस्ट भाई एक तो अपने इंपॉर्टेंट है गुआना के, ठीक है, गुआना के मोहम्मद अली, ठीक है, मोहम्मद इरफान अली, और गुआना का कैपिटल क्या है? जियोज टाउन, है ना, जियोज टाउन है। और सेकंड कौन है? सेकंड है सरीनेम। सरीनेम आपने कंट्री सुनी होगी। इसका कैपिटल क्या है? इसका कैपिटल है पैरारिम्बो, पैरारिम्बो। और इसके जो प्रेसिडेंट हैं वो कौन है? संतोखी, संतोखी, ठीक है। ये इन दोनों ने पार्टिसिपेट किया है, ये दोनों मेन गेस्ट रहे ये प्रवासी भारतीय दिवस की। प्रवासी भारतीय दिवस जो कि इंदौर में बिलियन कन्वेंशन हॉल में हुआ, ये चीज़ आपको ध्यान नहीं रखना है, बस इंदौर याद रखना है। पूरे देश में होशोल्लास से मनाया गया। अगर मैं आपसे बात करूं, ये दोनों जो चीफ गेस्ट हैं वो एक इम्पॉर्टेंट जगह विजिट करने वाले हैं, तो वो करेंगे एशिया का लार्जेस्ट एशिया का largest bio C N G plant, bio C N G plant जो रिसेंटली इनॉग्रेट किया था मोदी जी ने। ये कहाँ पे? ये है इंदौर में, ठीक है। अब आप पूछोगे सर एक और अब भी हुआ था inaugurate compressed bio biogas plant, हाँ कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट, ठीक है, ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था पंजाब में, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले सी एन जी प्लांट तो ये है इंदौर में, और एशिया का सबसे बड़ा कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट है वो है पंजाब में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which state become country's first fully digital banking state. First fully digital banking state बन चुका है, ये है केरला, ठीक है। केरला भी काफी ज्यादा न्यूज में रहा है, फर्स्ट फर्स्ट चीजें कर रहा है केरला, तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है, ठीक है। First state in the country to go fully digital in the banking service and the recognition would boost the state economy as well. ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। It is a joint venture between the Kerala State Information Technology Infrastructure. ठीक है, तो ये चीज़ तो आपको नहीं पता होना चाहिए, बस केरला ध्यान रखना कि कौन सा स्टेट बना जो first fully digital banking state बन चुका है, तो उसका नाम है केरला। अगर मैं आपसे बात करूं केरला काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, तो वो डिस्कस कर लेते हैं। चलो, वर्ल्ड का फर्स्ट वर्ल्ड का first palm leaf manuscript museum कहाँ पे है? वो है केरला में। ठीक है, और क्या आया केरला में? धर्माधम कॉन्स्टिट्यूएंसी, धर्माधम कॉन्स्टिट्यूएंसी जो कि इंडिया की फुली फुली लाइब्रेरी बनी कॉन्स्टिट्यूएंसी, वो है धर्माधम। अगर मैं आपसे बात करूं जेंडर पार्क, इंडिया का जेंडर पार्क कहाँ पे आया था? ये भी आया था केरला में, फर्स्ट जेंडर पार्क। और क्या आया केरला में? इंडिया की first first digital literate panchayat कहाँ पे? वो भी है केरला में। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अभी रिसेंटली केरला गवर्नमेंट ने एक अवार्ड दिया था, उसका नाम था जेसी डैनियल अवार्ड। ये केरला का हाईएस्ट फिल्म अवार्ड है, हाईएस्ट फिल्म अवार्ड है ये केरला का। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बस ये मिला किसको ये मत जानना, जेसी डैनियल अवार्ड आपसे पूछ ले कौन से स्टेट का है, तो ये है केरला का। ठीक है, बाकी ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, धर्माधम जेंडर पार्क और वर्ल्ड का पाम मैन्युस्क्रिप्ट म्यूजियम कहाँ पे है? केरला में। और एक और चीज़ जो most important, Kerala first fully digital banking state बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the guest of honour at the youth Pravasi Bharatiya Divas. देखो प्रवासी भारतीय दिवस का तो है ना सबको रटा है, ठीक है, मोहम्मद इरफान अली खान सबको रट लिया, सबने रट लिया, गुयाना के प्रेसिडेंट है। बट आपको अगर ये पूछ लिया ना यूथ प्रवासी भारतीय दिवस के गेस्ट ऑफ ऑनर कौन थे, तो वो कौन थी? वो थी जेनेटा जेनेटा मैस्ट्रेंचिस। ठीक है, ये कहाँ की है? ये है ऑस्ट्रेलिया की। ठीक है, और ये कहाँ पे होस्ट हुआ? ये भी इंदौर में ही होस्ट हुआ। ठीक है, अगर आपसे पूछें यूथ प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ पे होस्ट हुआ था, हुआ तो इंदौर में, बट चीफ गेस्ट अलग हो गए थे। ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलो ऑस्ट्रेलिया से आपको क्या याद आता है, चलो मैं बता देता हूँ। ऑस्ट्रेलिया की मिलिट्री एक्सरसाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में रही। देखो ककाडू एक्सरसाइज, ककाडू एक्सरसाइज ये कहाँ की है? ये ऑस्ट्रेलिया की है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की। अस्त्र हिंद, अस्त्र हिंद, ठीक है, अस्त्र हिंद कहाँ पे हुई थी? महाजन फील्ड, कहाँ पे? राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान में हुई थी। और Indo Pacific Endeavour, Indo Pacific Endeavour ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी विशाखापट्टनम में। और एक है अस्त्र हिंद, नहीं सॉरी ऑसी इंडेक्स, ऑसी इंडेक्स। ठीक है, तो ये चार एक्सरसाइज मैंने आपको बता दी। अगर आपको कुछ याद आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता दो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, what is the name of Khelo India Youth Games mascot. अगर मैं आपसे बात करूं खेलो इंडिया यूथ गेम्स कौन होस्ट कर रहा है, तो वो होस्ट कर रहा है मध्य प्रदेश। और ये कौन सा एडिशन है? ये एडिशन है फिफ्थ एडिशन। और ये कब से कब तक चलने वाला है? तो ये चलने वाला है जनवरी thirty two Feb eleven, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अब इसके मैस्कट के बारे में बात कर लेते हो तो इसका मैस्कट है आशा एंड मोगली, ठीक है। आशा शायद इसलिए नाम रखा गया था, मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ी थी ये चीज़। आपको पता होगा पीएम मोदी जी ने जब कूनो नेशनल पार्क में चीता आए थे, ठीक है, चीता उन आए थे, तो उसमें से एक नाम रखा गया था आशा, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड एक ये रखा रखा हुआ है आशा, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं जो इसकी स्मार्ट टॉर्च है उसका नाम रखा गया Amarkantak, were release along with the theme, है ना, तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलो इसमें चलो एक चीज़ और बता देता हूँ मैं, इसमें मैंने ऑप्शन डलवाए हैं। चलो पैरी, पैरी कहाँ का मैस्कट था पता है आपको? ये था कॉमनवेल्थ गेम्स का, कॉमनवेल्थ गेम्स जो बर्मिंघम में हुए थे। और फ्लफी पता है किसका मैस्कट है? जो अपन ने अभी एक्सरसाइज देखी ना ककाड़ू, ठीक है, उसका मैस्कट पता है क्या था? उसका मैस्कट था फ्लफी, जो कि एक क्रोकोडाइल है, ये चीज़ आपको पता थी, ठीक है। और आशा और मोगली तो हो गए। मीरीतोवा, मीरीतोवा टोक्यो ओलंपिक्स का था, ठीक है, टोक्यो ओलंपिक्स का था, पता होगा आपको। ओलिवी, ओलिव ऑलिव टर्टल के बारे में तो आपने सुना ही होगा। अभी जो F I H F I H का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होने वाला है, जिसमें चौवालीस मैच होंगे, ट्वेंटी मैच होंगे बिरसा मुंडा में और चौबीस मैच होंगे कलिंगा स्टेडियम में। तो जो बीस और चौबीस मैच होंगे, तो जो इसका मैस्कट है ना कहाँ पे होगा? ये उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में होगा। तो जो इसका मैस्कट है वो है ओलिवी, ठीक है, ओलिवी, ओलिवी इसका मैस्कट है। और ये आपको पता होगा ऑलिव ग्रीन टर्टल, ठीक है, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा। अब आप मुझे इसका I U C N status बताओ ऑलिव टर्टल का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड का first palm leaf manuscript museum कहाँ पे ओपन हो चुका है? ठीक है, ये अपन ने पहले भी न्यूज़ देखी थी, तो ये हो चुका है केरला में, ठीक है, केरला में हो चुका है। The world first leaf manuscript museum has been open in Thiruvananthapuram, the capital city of Kerala, enriching the state culturally and educationally. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, वर्ल्ड का फर्स्ट है, है ना। तो और इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, चलो मैं बताता हूँ। इसमें आपको ये ध्यान रखना है, फुली बैंकिंग फुली डिजिटल हो चुका है, अभी अपन ने डिस्कस किया था फर्स्ट स्लाइड में, है ना। बाकी आप मुझे कनेक्ट डॉट करके बताओ, बहुत बता चुका हूँ मैं केरला के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, दो सौ चालीस फीट का बैली सस्पेंशन ब्रिज कौन सी रिवर पे ये इनॉग्रेट किया गया है? तो ये इनॉग्रेट किया है चेनाब रिवर पे। अभी आपको पता होगा सीओम सेतु, सियोम सेतु ये कहाँ पे किया गया था? ये किया गया था अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में। सियोम, सियोम किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये है ब्रह्मपुत्रा की, ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी आपको पता होगा। अरुणाचल प्रदेश को क्या बोला जाता है? Land of dawn lit mountains, ये आपको पता था, land of dawn lit mountains, ठीक है। और मैं अगर बात करूं अरुणाचल प्रदेश की, अच्छा चेनाब रिवर पे एक और एक और आ रहा था, एक और आ रहा है अभी, उसका नाम है world highest rail bridge. World का हाईएस्ट रेल ब्रिज कहाँ, कौन सी रिवर पे आ रहा है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो वो आ रहा है चेनाब रिवर पे। ये देखो थोड़ा मैं रफ वर्क कर लेता हूँ, उसके लिए काफ़ी माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से, है ना। आप लोग समझ जाते तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो Tala Kaveri is recently news open first dark sky reserve in which state. ये देखो इंडिया की फर्स्ट तो आप, आपको पता ही है डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पे आ रही है, वो आ रही है कहाँ पे, हैनले लद्दाख में। हैनले लद्दाख में पता ही होगा आपको, हैनले विलेज लद्दाख में। और अगर मैं बात करूँ साउथ की, साउथ की ये सेकंड बनने वाली है ताला कावेरी में, तावा ताला कावेरी में, जो कि कड़ाकू डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, जो कि एक सोर्स है कावेरी रिवर का, है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो ये कौन से स्टेट में है आपको ये बताना है इसमें, है ना। तो ये है कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका में है ये। और अगर मैं आपसे बात करूं कि हैनले जो कि लोकेटेड है कहाँ पे, लद्दाख में, और ये वाली बन जाएगी सेकंड, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और चलो आपको एक चीज़ बताता हूँ मैं साइंस से रिलेटेड। चलो ये तो सब बातें हैं, है ना, साइंस से रिलेटेड चीज़ बताता हूँ। बॉर्चले स्केल, बॉर्चले स्केल ये क्या करता है आपको पता है? आपने इतना डार्क स्काई रिजर्व ये सब तो देख लिया, ये मेजर करता है कि यहाँ पे भाई डार्क स्काई रिजर्व ओपन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये प्लेस डिसाइड करता है कि यहाँ पे डार्क स्काई रिजर्व जो सुटेबल रहेगी या नहीं रहेगी, ठीक है। ये स्केल टाइप है। जैसे रिस्टर स्केल क्या करता है, रिस्टर स्केल क्या करता है वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताओगे। तो कुछ टाइप्स के स्केल्स आपसे पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगर आपसे बॉटल स्केल पूछ लिया गया तो आप तो वहाँ पे फंस जाओगे, लेकिन अब आपको याद रहेगा डार्क स्काई स्काई रिजर्व के बारे में बताता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, who has been reappointed as the chairman of senior selection committee. किसको वापस सीनियर सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन बना चुका है, तो बन, बना दिया गया है, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये है चेतन शर्मा जी, ठीक है। चेतन शर्मा जी को बना दिया गया है बी सी सी आई का सीनियर सिलेक्शन कमेटी का मेंबर। और कौन कौन से मेंबर है, Salil Ankola, Shiv Kumar Das, Subroto Banerjee and Sridham Sharath are the new members of the selection committee. तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। सिर्फ आपको क्या याद रखना है, सीनियर सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोई कमेटी से आपसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो कीर्ति पारिख कमेटी, कीर्ति पारिख कमेटी क्या करती है, ये करेगी गैस प्राइसिंग, गैस प्राइसिंग पे वर्क करेगी। अमरजीत सिन्हा कमेटी याद है, अमरजीत सिन्हा कमेटी ये क्या करेगी, ये करेगी अपना मनरेगा वाली, ठीक है, मनरेगा स्कीम से रिलेटेड है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which state setups India's first green climate fund. ये स्टेट पता है क्या क्या करता है? ये स्टेट पहले अपना खुद का क्लाइमेट चेंज मिशन लॉन्च करता है, ठीक है। अब क्या कर रहा है, अब इंडिया का फर्स्ट ग्रीन क्लाइमेट फंड भी इसने लॉन्च कर दिया है। तो कौन है, आप तो समझ ही गए होंगे, वो है तमिलनाडु, ठीक है। तमिलनाडु से इतनी चीज़ें मैं रिलेट कर चुका हूँ, अब आशा करूंगा कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में मुझे रिकॉल करवा दोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the host city of Y twenty summit. Y twenty summit क्या है? Y twenty summit is a part of G twenty summit. बहुत सारी समिट होंगी अभी भाई, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी इंडिया के पास है। तो देखो सबसे फर्स्ट समिट कहाँ पे होगी, वो होगी पुडुचेरी में, ये तो आपको याद रखना ही है। और जी ट्वेंटी की शेरपा मीटिंग कहाँ पे हुई थी, वो हुई थी अपनी कहाँ पे, उदयपुर में। और शेरपा जी अपने कौन है, वो है अमिताभ कांत जी, ठीक है। और वर्किंग ग्रुप की कहाँ पे हुई थी, ये हुई थी मुंबई में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और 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 अच्छा, अर्बन ट्वेंटी, अर्बन ट्वेंटी के कौन है, एन चंद्रशेखरन है ना, जो टाटा उसके वो भी है। और और क्या बता सकता हूँ, अहमदाबाद से रिलेटेड है, बी ट्वेंटी भी हुई थी, है ना। तो ये कहाँ पे होगी, ये होगी वाई ट्वेंटी, ये होगी न्यू दिल्ली में। और ये फर्स्ट टाइम इंडिया होस्ट कर रहा है Y twenty summit for the first time, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और ये इसका लोगो है, देखो वाई ट्वेंटी, ठीक है, कितना शानदार लोगो है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सो तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following is our India's anti tank missile. देखिए इस टाइप के क्वेश्चन आपको डेफिनेटली UPSC में देखने को मिलते हैं और CDS रिसेंटली अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है, तो आपको इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। अगर मैं आपसे बात करूं अमोघ, ठीक है, Amogh missile, Nag missile, M P A T G M missile, Agni missile, आपको बताना है इनमें से इंडिया की एंटी टैंक मिसाइल कौन सी है। तो देखिए अपन सॉल्व करते हैं। देखो नाग मिसाइल आपको सबको पता है कि ये एक एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, तो ठीक है, नाग तो हो गया, ठीक है, नाग सब में आ रहा है, देखो नाग सब में आ रहा है, ठीक है, वो बहुत चालू है। अमोघ मिसाइल के बारे में आपको नहीं पता होगा, ये एक इंडिया की एंटी टैंक मिसाइल है, तो ठीक है, फर्स्ट भी है, ठीक है। और आपको पता होगा M P A T G है, ये भी एक एंटी टैंक मिसाइल है, तो ठीक है। बस आपको पता होगा कि अग्नि मिसाइल, अग्नि मिसाइल कौन सी है, अग्नि मिसाइल तो सबको पता ही होगा। अग्नि मिसाइल एक intercontinental missile, intercontinental missile जो कि सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ठीक है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। तो अपन ने काफी अच्छे से ये चीज को डिस्कस किया। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए आपसे तो आप उसे सॉल्व करने में सक्षम रहेंगे, ठीक है।
क्विज ऑफ the day देखते हैं। सो क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी सिटी सेटअप कर रही है first centre of excellence in online gaming. Online gaming आजकल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, काफ़ी ज़्यादा बूस्टअप है ऑनलाइन गेमिंग का, तो ये कर रही है शिलोंग। शिलोंग जो कि कैपिटल है कहाँ का, मेघालय का, ठीक है, मेघालय का कैपिटल है। अगर मैं आपसे बात करूँ, यहाँ पे अभी एक एक्सरसाइज हुई थी, आपको पता होगा कजिन, कजिन ये कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी उमरोई मेघालय में, ठीक है। कौन सी कंट्रीज के बीच में होती है कजिन? ये होती है इंडिया और कजाकिस्तान के बीच में। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। आपको एक चीज़ और याद आती होगी मेघालय से, वो है मोमुल केव, ठीक है, मोमुल केव ये कहाँ पे? ये बनी थी first geo heritage site of India. First geo heritage site of India कौन सी बनी थी? मोमुल केव, जो कि कहाँ पे है? मेघालय में, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखना है। और रिसेंटली अभी एक न्यूज़ आई थी जिसमें यूपी ने टॉप किया था ऑनलाइन गेमिंग डेस्टिनेशन, यूपी ने जिसमें टॉप किया था। तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। तो डिजिटल इंडिया स्टार्टअप हब जिसने सॉफ्टवेयर पार्क से जिसका सेटअप कर रहा है इंडिया का फर्स्ट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, और ये कब तक हो जाएगा? मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक। तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है Marg portal for setup mentorship for the startups. तो ये लॉन्च किया गया है ministry of commerce and industry के द्वारा। Ministry of commerce and industry जिसके मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, ये क्या करेगा? ये मार्ग पोर्टल करेगा। क्या आपको ये पता होना चाहिए, आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये करेगा, फैसिलिटेट करेगा मेंटरशिप फॉर स्टार्टअप्स, ठीक है, स्टार्टअप्स के लिए मेंटरशिप एक प्रोग्राम लॉन्च करेगा। और इसका आपको फुल फॉर्म भी याद होना चाहिए मार्ग का, इसका फुल फॉर्म है mentorship advisory assistant resilience and growth, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाए मार्ग, मार्ग पोर्टल में आर का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, are stands for, तो आपका आंसर होगा रेजिलेंस, है ना। ये ऐसे क्वेश्चंस आपके UPSC में फ्रेम होते हैं, इसलिए मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं आपसे बात करूं कि एक रिसेंटली अभी एक पोर्टल लॉन्च हुआ था जिसका नाम है घर पोर्टल, ठीक है, घर पोर्टल, ये किसके लिए था? ये था चिल्ड्रंस के लिए, है ना, ये चिल्ड्रंस के लिए था। और इसका फुल फॉर्म क्या था? इसका फुल फॉर्म था गो होम एंड रीयूनाइट। क्या था? गो होम एंड रीयूनाइट, है ना। तो ये आपको ये भी याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, नेशनल यूथ डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है जनवरी ट्वेल्व को। अगर मैं आपसे बात करूं ये किसे कॉमेमोरेट किया जाता है, तो ये कॉमेमोरेट किया जाती है birth anniversary of Swami Vivekananda ji. और इस बार सेलिब्रेट की गई one sixty birth anniversary of Swami Vivekananda, है ना। तो ये चीज आपको याद रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये कहाँ पे सेलिब्रेट हुआ था, ये फेस्टिवल कहाँ पे इनॉग्रेट हुआ था, तो ये हुआ था कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। और मैंने इसके बारे में आपसे पहले भी सब चीज़ें डिस्कस कर चुका हूँ, तो वो आपको पॉइंट अगर याद है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। Recently Indian coast guard ship जो कि एफ पी वी सीरीज की लास्ट और फिफ्थ लास्ट वेसल था ये, ये रिसेंटली कमीशन हुआ कोलकाता में, तो इसका आपको नाम बताना है। तो इसका नाम है कमला देवी, आई सी जी एस कमला देवी। अगर मैं आपसे बात करूं ये फिफ्थ थी तो आपके दिमाग में जरूर क्वेश्चन आएगा सर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ कौन सी थी एफ पी वी क्लास की। तो अगर पूरे आपको नाम बता दूं मैं, आई सी जी एस प्रियदर्शनी, ठीक है, प्रियदर्शनी ये फर्स्ट थी। और प्रियदर्शनी आपको पता है इंदिरा गांधी को जाना जाता है प्रियदर्शनी के नाम से। और अगर मैं बात करूं सेकंड थे Annie Besant, Annie Besant, I C G S Annie Besant. और थर्ड थी अमृत कौर, अमृत कौर। और फोर्थ कौन सी थी? फोर्थ थी कनकलता, कनकलता बरुआ, कनकलता बरुआ। और फिफ्थ आपको पता लग गई है कमला देवी, जो रिसेंटली कमीशन हो चुकी है कोलकाता में, ठीक है। तो ये आपको पांचों नाम इसके याद होना चाहिए। और ये सारे नाम किस पे थे? ये ग्रेट इंडियन फ्रीडम फाइटर्स पे ये नाम दिए गए थे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। और कोस्ट गार्ड किसके अंडर आता है? कोस्ट गार्ड अंडर आता है मिनिस्ट्री ऑफ defence के अंडर, ठीक है, एम ओ डी के अंडर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है Sonia Gujara has been appointed as first member of ministry of indigenous people. तो ये कहाँ की इंडिजीनियस पीपल बनी जिन्हें फर्स्ट मिनिस्टर बनाया गया मिनिस्ट्री ऑफ इंडिजीनियस पीपल का? तो ये बनाया गया ब्राजील का, है ना। आपको ये नाम याद रखना है सोनिया गुजारा, ठीक है। सोनिया गुजारा से आप ये नाम याद रखिएगा। और अगर आपको मैं बताऊं ब्राजील रिसेंटली अभी न्यूज़ में रहा था, यहाँ के जो पी एम बने थे उनका नाम क्या है? Lula da Silva, Lula da Silva, है ना। तो ये आपको नाम याद होना चाहिए। और क्यों न्यूज़ में था आपको पता होगा, एक केप टू रियो एक रेस हुई थी जिसमें I N S I N S V Tarini, I N S Tarini ने पार्टिसिपेट किया था, तो ये भी आपको याद होना चाहिए। और ब्राज़ील ब्राज़ील और क्यों न्यूज़ में था? रिसेंटली यहाँ के एक स्पोर्ट पर्सन जिनका नाम था पेले, वो उनका देहांत हो गया था। और आपको एक चीज़ और बताता हूँ, यहाँ पे एक वेटलैंड है जिसका नाम है the Pantanal wetland, the Pantanal wetland, है ना। ये लार्जेस्ट ट्रॉपिकल वेटलैंड है वर्ल्ड का, लार्जेस्ट ट्रॉपिकल वेटलैंड है वर्ल्ड का, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। स्टैटिक चीज़ें भी मैं डिस्कस करते चलूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been awarded as the Patangrao Kadam award for vaccine work. जैसा कि आपको पता है काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स लगाए थे वैक्सीन के लिए सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा, तो ये अवार्ड दिया गया है आधार पुणेवाला को। अगर मैं आपसे बात करूं आधार पुणेवाला जो कि सीरम इंस्टीट्यूट के हेड हैं, है ना, ये आपको पता होगा ये सीरम इंस्टीट्यूट के सी ई ओ हैं आधार पुणेवाला, तो इनको अवार्ड मिला गया कौन सा? इनको अवार्ड मिला गया पैतन गोरा कदम अवार्ड।
अगर मैं आपसे बात करूं देवेंद्र फडणवीस जो कि डिप्टी सी एम है महाराष्ट्र के, पहले ये कौन थे? पहले चीफ मिनिस्टर थे, है ना, पहले कुछ सालों पहले ये चीफ मिनिस्टर थे, उसके बाद आए उद्धव ठाकरे जी, then अब कौन है? एकनाथ शिंदे जी। और महाराष्ट्र बना था फर्स्ट जिसने लॉन्च किया था दिव्यांग मिनिस्ट्री, है ना, दिव्यांग मिनिस्ट्री भी लॉन्च किया था। और महाराष्ट्र से आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें याद आती है मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Who has been appointed as first women officer to be posted on foreign assignment in B R O? कहाँ पे किया गया है? इन्हें किया गया है भूटान में। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है कैप्टन सुरभि जखमोला जी, ठीक है, कैप्टन सुरभि जखमोला जो कि कहाँ पे इन्हें किया गया है, ये कौन सी उसकी है? एक सौ सत्रह इंजीनियर रेजिमेंट की। तो इन्हें कहाँ पे किया गया है? भूटान में। और ये बन चुकी है first women officer to be posted on foreign assignment in B R O. B R O जिसके डायरेक्टर जनरल कौन है? डायरेक्टर जनरल है राजीव चौधरी जी, राजीव चौधरी जी, है ना। और ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? ये आता है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ defence के अंदर, है ना। और अगर मैं आपसे बात करूं, ये पहले पता है कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता था? बिफोर टू थाउजेंड फिफ्टीन ये आता था पहले Ministry of Road and Transport के अंदर, बी आर ओ, है ना। तो ये आपको पता होगा। और बी आर ओ का काफ़ी सबसे अच्छा अचीवमेंट आपको पता ही होगा, अटल टनल, अटल टनल बनाई है बी आर ओ के द्वारा। और लद्दाख में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे काम किए गए हैं लद्दाख में, किसके द्वारा? बी आर ओ के द्वारा। ब्रो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया है एम वी गंगा विलास क्रूज, ये कहाँ पे लॉन्च किए आपको ये बताना है। तो ये लॉन्च किए वाराणसी में। अगर मैं आपसे बात करूँ, ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज है, है ना, लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज जिसका नाम है एम वी गंगा विलास, है ना, which will travel three thousand two hundred kilometre over twenty seven river system in five states in India and Bangladesh in fifty one days. ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और ये फर्स्ट क्रूज है जो कि बिल्ड की है इंडिया में, है ना, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। और ये कहाँ से होगी? वाराणसी से उत्तर प्रदेश। और ये कहाँ पे जाएगी? ये जाएगी बांग्लादेश और फिर आएगी डिब्रूगढ़ असम तक, है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूँ, एक चीज़ और न्यूज़ में आई थी, भोपाल, आपको पता होगा भोपाल, ये मध्य मध्य प्रदेश में भी कंट्री का लार्जेस्ट क्रूज बन रहा है, जो कि कैपेसिटी जिसकी फाइव टाइम्स ज़्यादा है किससे? गंगा विलास से। और ये अभी चार चार महीने लगेंगे इसमें, फोर मंथ्स अराउंड लगेंगे ये रेडी होने में, है ना। तो ये आपको जब न्यूज़ आएगी तो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वर्ल्ड हिंदी दिवस is celebrated every year on which date? कब सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड हिंदी दिवस? तो ये सेलिब्रेट किया जाता है टेंथ ऑफ जनवरी को। अगर मैं आपसे बात करूं वर्ल्ड हिंदी डे और विश्व हिंदी दिवस, ये सेलिब्रेट किया जाता है टेंथ ऑफ जनवरी को। अगर इसकी थीम आपसे एग्जाम में पूछ ली जाए दो हज़ार तेईस की थीम, तो क्या है वो? Hindi traditional knowledge to artificial intelligence. ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर आपको थीम मिले तो वो है अपनी काई की वर्ल्ड हिंदी दिवस की थीम, है ना। आपको ऑप्शन कंफ्यूजिंग दिए जाएंगे बट अपन को पता होनी चाहिए थीम। अगर मैं आपसे बात करूं twelfth Hindi conference, world Hindi conference कहाँ पे होने वाली है? ये होने वाली फीजी में। ठीक है, अगर आपसे एक ऑप्शन में पूछ लें इलेवेंथ कहाँ पे हुई थी, तो ये हुई थी कहाँ पे? ये हुई थी मॉरिशस में। ठीक है, अगर आपसे फर्स्ट पूछ लें फर्स्ट कहाँ पे हुई थी, तो फर्स्ट हुई थी नागपुर में। ठीक है, नागपुर में कब हुई थी ये? नागपुर में हुई थी कौन से ईयर में? नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं वर्ल्ड हिंदी दिवस कब से सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो ये सेलिब्रेट किया जा रहा है टू थाउजेंड सिक्स से। ठीक है, टू थाउजेंड सिक्स से सेलिब्रेट किया जा रहा है, किसके नेतृत्व में? तो ये किया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह के इंस्ट्रक्शंस के अंडर ये सेलिब्रेट किया जा रहा है। और अपन इसमें क्या जान सकते हैं, और इसमें अपन जान सकते हैं, अच्छा आर्टिकल, चलो अपन पॉलिटी का भी कुछ देख लेते हैं। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस, आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस आपको पता है ना क्या बोलता है? आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस आपको ये बोलता है कि जो ऑफिशियल लैंग्वेज है यूनियन की, वो क्या होना चाहिए? वो होना चाहिए आपकी हिंदी, ठीक है, in Devanagari script, sorry Devanagari script में होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंट्री होस्ट कर रही है the voice of global south? ये आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए और एग्जाम में आने की चांसेस काफ़ी हैं। तो ये अपना कर रहा है प्यारा भारत दो हज़ार बाईस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जैसा कि पता है आपको एक इमर्जिंग इकोनॉमी है अपनी भारत। तो मैं आपको बताता हूँ क्या क्या अपने पास है। एक तो है वासेनार एग्रीमेंट, ठीक है, और जिसको नहीं पता उसकी प्रेसिडेंसी है ना, जी ट्वेंटी की तो पता ही है, है ना, यू एन एस सी की भी पता होगी आपको, और G P A I global partnership of artificial intelligence, और किसकी है? और मिलने वाली है एस सी ओ की, ठीक है, एस सी ओ की भी मीटिंग इंडिया में होगी, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। और और क्या बात करूँ मैं आपसे, इसकी थीम क्या है? चलो इसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, unity of voice unity of purpose. Direct आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसकी थीम क्या है, तो आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसा कि आपको पता होगा अट्ठाईस फरवरी को पूरे भारत में मनाया जाता है नेशनल साइंस डे। इसकी थीम अब भी रिसेंटली अनाउंस कर दी गई है, तो इसकी थीम आपको बताना है। तो इसकी थीम क्या है? इसकी थीम है global science and global wellbeing, तो आपको ये याद होना चाहिए। और जैसा कि आपको पता होगा ट्वेंटी ट्वेंटी टू की ये थीम थी integrated approach in S T and sustainable future, और ये थी ट्वेंटी वन की, ये थी ट्वेंटी ट्वेंटी की, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये सेल, ये डे सेलिब्रेट कब से किया जा रहा है, ये सेलिब्रेट डे किया जा रहा है नाइनटीन एटी सिक्स से। और ये किसे कॉमेमोरेट किया करता है ये डे, ये करता है सीवी सीवी रमन सर को, ठीक है। जैसा कि आपने को पता होगा सीवी रमन सर को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था नाइनटीन थर्टी में, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और चलो रमन इफेक्ट, मुझे एक क्वेश्चन आया था रमन इफेक्ट होता क्या है। देखो ये है एक, अपन देख लेते हैं। कोई भी अगर सॉलिड लिक्विड गैसियस फॉर्म में से अगर लाइट ट्रेवल करती है, ठीक है, तो उससे क्या होता है, उससे क्या होता है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है, ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट होता है। उससे क्या होता है, जो उसकी वेवलेंथ होती है ना, उसकी वेवलेंथ में अपन को एक चेंज देखने को मिलता है। तो this is called the Raman effect, ठीक है। ये चीज़ आपको पता होना चाहिए और ये आपके साइंस क्वेश्चन में आ भी सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा स्टेट में first ever coal gasification based Talcher fertilizer plant आने वाला है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में। तो ये कहाँ पे आने वाला है, ये आने वाला है उड़ीसा में। अगर मैं आपसे बात करूँ, उड़ीसा रिसेंटली अभी न्यूज़ में था जग मिशन के लिए, जग मिशन के लिए उसको मिला है यूएन का हैबिटेट अवार्ड। यूएन का हैबिटेट अवार्ड जग मिशन करेगा क्या, जो यहाँ पे स्लम एरिया है उसको फ्री करेगा, कब तक, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक, है ना। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और सायरन प्रोजेक्ट, अगर आपसे पूछ लें सायरन प्रोजेक्ट कौन से स्टेट का है, तो वो भी है उड़ीसा का। और क्या है उड़ीसा का, अच्छा उड़ीसा होस्ट कर रहा है क्या, एफ I H का हॉकी मेंस वर्ल्ड कप। कितनी बार आपको बता दिया, इसमें होंगे कितने टोटल गेम्स, चौवालीस, बीस और चौबीस। चौबीस कौन सा स्टेडियम करेगा, ये करेगा कलिंगा स्टेडियम, जो कि कहाँ पे, भुवनेश्वर में। और बीस कौन करेगा, जो अभी नया इनॉग्रेट किया गया बिरसा मुंडा स्टेडियम, ये कहाँ पे, राउरकेला में, ठीक है, राउरकेला में। अगर मैं आपसे बात करूँ और क्या डिस्कस कर सकते हैं, और यहाँ इसका मैस्कट क्या है, इसका मैस्कट है ओली, ठीक है, ऑलिव रिडले टर्टल से। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। एक्सरसाइज वीर गार्जियन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री ये कौन कौन सी कंट्रीज के बीच में होने वाली है। This is the first edition between India और जापान, ठीक है, भारत और जापान ये मिलके युद्ध अभ्यास करने वाला है। तो ये आपको पता होना चाहिए कहाँ पे होगा, ये होगा जापान में, ठीक है, जापान में होगा ये। और ये एयरफोर्स की एक्सरसाइज है, आपको ये भी पता होना चाहिए। अगर मैं आपसे बात करूं जापान के साथ, पहले देखो आर्मी की तो होती थी, ठीक है, आर्मी की कौन सी होती थी, धर्मा गार्जियन, धर्मा गार्जियन ये कहाँ पे हुई थी, ये हुई थी कर्नाटका में, ठीक है, कर्नाटका बेलगावी में। और अगर मैं आपसे बात करूं नेवी की, नेवी की आपको पता होगा जिमैक्स, जीमैक्स होती थी, ठीक है। अब एयरफोर्स की भी अब होने लगी है, ठीक है, छब्बीस जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी ये। तो इसका नाम क्या है? इसका नाम है वीर गार्जियन, ठीक है। इसमें अवनी चतुर्वेदी जी भी पार्टिसिपेट करने वाली हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं आपसे बात करूं सुखोई थर्टी, सी सेवनटीन और I L seventy eight aircraft भी पार्टिसिपेट कर रहा है, तो ये चीज़ आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, recently Kilauea volcano erupts in which country. ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको बता भी देता हूँ। ये हुआ है रिसेंटली हवाई में, है ना, हवाई में हुआ है। अगर मैं आपसे बात करूँ हवाई जिसका कैपिटल क्या है, होनालुलु, होनालुलु, है ना, होनालुलु। अभी रिसेंटली हवाई एक और चीज़ में न्यूज़ था, यहाँ की सबसे लॉन्गेस्ट क्वीन, ठीक है, लॉन्गेस्ट सर्विंग क्वीन जिसका जिनका अभी रिसेंटली देहांत हो गया था, उनका नाम क्या था? उनका नाम था एबी गेली, एबी गेली जिनका रिसेंटली देहांत हो गया था। अगर मैं आपसे बात करूं, चलो वॉल्केनो के अपन एक बार टाइप्स देख लेते हैं, आज बता ही देता हूं आपको मैं, है ना। वॉल्केनो जैसा आपको पता होगा तीन टाइप्स के होते हैं, ठीक है, एक्टिव, डॉर्मेंट, देखो एक्टिव, डॉर्मेंट और एक होता है एक्सटिंक्ट, है ना। देखो एक्टिव का क्या है, एक्टिव भाई कभी भी फट सकता है, कभी भी इरप्ट हो सकता है, इसके कोई अपन को भरोसा नहीं करना चाहिए। डॉर्मेंट क्या है, डॉर्मेंट देखो इतना काफ़ी समय में इरप्ट होता है ऐसे इसके, लेकिन चांसेस काफ़ी कम होते हैं। और एक्सटिंक्ट का क्या है भाई, ये तो एक्सटिंक्ट ही हो गया है, इसकी पॉसिबिलिटी ही कम है इरप्शन की, है ना। तो अगर मैं आपसे बात करूँ एक्टिव वॉल्केनो सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, देखो आपको पता होगा माउंट मेरापी, माउंट मेरापी जो कि अब भी फटा था, ठीक है, माउंट मेरापी जो कि रिसेंटली इरप्ट हुआ था, ये कहाँ पे, ये है इंडोनेशिया में, है ना, इंडोनेशिया में। और एक और एग्जांपल देता हूँ मैं, तौल वॉल्केनो, तोआल वॉल्केनो, ये आपसे मैच the column में पूछे जाते हैं, ये कहाँ पे, ये है फिलीपींस में, है ना, तो ये आपको पता होना चाहिए। डॉर्मेंट का कोई एग्जाम्पल, चलो डॉर्मेंट का एग्जाम्पल एक है माउंट किलिमंजारो, सबसे इंपॉर्टेंट। माउंट किलिमंजारो कहाँ पे आपको पता ही होगा, तंजानिया में, है ना। और एक और आपको पता है मोनाकिया, मोनाकिया कहाँ पे है, मोनाकिया बताऊँ मैं, हवाई में, ये भी अभी फटा था, आपको पता होना चाहिए। और एक्सटिंक्ट का तो आपको पता ही होगा, एक्सटिंक्ट के तो कोई मतलब के नहीं है याद रखने के। इसका एक इंपॉर्टेंट है the nut, the nut एक बार UPSC में पूछा था, ये है ऑस्ट्रेलिया में, ये तो हो चुका है एक्सटिंक्ट, ठीक है। और बेन नेविस, बेन नेविस, ठीक है, ये है यूके में, ठीक है। तो आपको याद रखना है मोनाकिया, माउंट किलिमंजारो और माउंट मेरापी और तोआल वॉल्केनो, ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने बता दिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा स्टेट सेलिब्रेट कर रहा है परशुराम कुंड फेस्टिवल इन जनवरी? तो ये स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। परशुराम कुंड फेस्टिवल जिसे हम नॉर्थ ईस्ट का कुंभ फेस्टिवल भी बोलते हैं, Kumbh festival of north east अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ये कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया? अरुणाचल प्रदेश में। चलो अपन कुंभ फेस्टिवल कौन कौन सी जगह होता है, चार जगह होते हैं, आपको पता ही होगा। पहला होता है उज्जैन में, ठीक है, उज्जैन में महाकाल की नगरी में ये होता है कौन सी रिवर के अलोंग? शिप्रा नदी के अलोंग, ठीक है। दूसरा नासिक, ठीक है, महाराष्ट्र में, है ना, ये कौन से रिवर में? ये होता है गोदावरी, है ना। और एक होता है हरिद्वार, है ना, हरिद्वार, ये होता है गंगा रिवर के अलोंग। और एक होता है प्रयागराज, जिसका नाम चेंज हो गया है, पहले इलाहाबाद था। ये कहाँ पे होता है? ये संगम में, गंगा यमुना संगम, गंगा यमुना सरस्वती के संगम में। तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए, बारह साल में एक बार होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए, what is the mascot of twenty sixth national youth festival. पहले तो आपको ये जानना इंपॉर्टेंट है कि ये नेशनल यूथ फेस्टिवल कौन होस्ट कर रहा है। ये होस्ट कर रहा है कर्नाटका, ठीक है, ये होने वाला है कर्नाटका में। अगर मैं आपसे बात करूं, ये होने वाला है बारह जनवरी को। अब आप पूछोगे बारह जनवरी को क्यों? बारह जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है national youth day. National youth day, national youth day किसे कॉमेमोरेट किया जाता है? ये कॉमेमोरेट किया जाता है स्वामी विवेकानंद जी को, ठीक है, स्वामी विवेकानंद जी को। अगर मैं आपसे बात करूं कि नेशनल यूथ फेस्टिवल का मैस्कट क्या है, तो इसका मैस्कट है चंपी चिक्का। चंपी चिक्का जो कि एक एलिफेंट भी है। अगर आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछ ले कि what is Champi Chikka, Champi Chikka क्या है, तो वो है एक एलिफेंट। अगर मैं आपसे बात करूं Asha and Mowgli, Asha and Mowgli किसका मैस्कट है? आशा एंड मोगली है खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, जो कि होस्ट कर रहा है कौन? मध्य प्रदेश, है ना। चंपी चिक्का आपको मैंने बता दिया। लाइव, लाइव किसका मैस्कट है? लाइव है मैस्कट जो कतर में इवेंट हुआ था फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप किसने जीता था? अर्जेंटीना ने, ठीक है। ओली, ओली किसका मैस्कट है? ओली मैस्कट है F I H hockey world cup, जो कि कौन होस्ट कर रहा है? होस्ट कर रहा है उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा होस्ट कर रहा है। दो स्टेडियम इंपॉर्टेंट है, कलिंगा और बिरसा मुंडा स्टेडियम, ठीक है। तो ये चीज आपको याद होना चाहिए और अपन ने काफी अच्छे से डॉट्स को कनेक्ट भी करा है। अगर मैं आपसे बात करूं एलिफेंट, एलिफेंट सिर्फ तीन स्टेट का स्टेट एनिमल है, ठीक है। एलिफेंट कौन कौन सा? एक है कर्नाटका, ठीक है, एक है केरला, ठीक है, और एक है झारखंड, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, ये क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन से स्टेट ने बिगिन करा है कि भाई हम कास्ट सर्वे करने वाले हैं in different parts of state. तो ये किया है बिहार सरकार ने। अगर मैं आपसे बात करूं, बिहार सरकार ने ये लॉन्च किया है। बिहार सरकार अभी रिसेंटली न्यूज़ में रहा था, बिहार स्टेट न्यूज़ में रहा था। मैथिली ठाकुर, आपने नाम सुना ही होगा, मैथिली ठाकुर जो कि एक फोक सिंगर हैं, ठीक है, क्लासिकल सिंगर हैं। इन्हें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बनाया था स्टेट आइकन। अगर मैं आपसे बात करूं जी I tag, ठीक है, बिहार के जी I tag पूछे जाते हैं, ठीक है, कई बार इंपॉर्टेंट जी I tag में से आ जाता है। तो एक है यहाँ की शाही लीची, शाही लीची, है ना। और एक है यहाँ का मगही पान, मगही पान, नोट्स बना लेना और लिखते जाना, ठीक है। और एक है कतरानी, कतरानी राइस, है ना। तो ये तीनों आपको याद होना चाहिए बिहार से रिलेटेड। अगर आपको और कुछ अच्छे पता हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अगर मैं आपसे बात करूं Valmiki tiger reserve, Valmiki tiger reserve recently news में आया था, ठीक है। तो ये कहाँ पे, ये भी है बिहार में। और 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 गयाजी डैम आपको पता ही होगा, गयाजी डैम, ठीक है, इंडिया का लॉन्गेस्ट रबर डैम। और और कौन सी रिवर पे, ये है रिवर फाल्गु पे, ठीक है। और हर घर गंगा जल, हर घर गंगा जल, ये स्कीम किसने लॉन्च करी है, ये भी लॉन्च करी है बिहार सरकार ने, ठीक है। तो ये चीज़ें अपन ने कनेक्ट करी और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। Seventy fifth army day to be organised in which city, कहाँ पे ये ऑर्गेनाइज होने वाला है, तो ये ऑर्गेनाइज होने वाला है बेंगलुरु में। अगर मैं आपसे बात करूं आर्मी डे सेलिब्रेट कब किया जाता है, आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है पंद्रह जनवरी को, ठीक है, पंद्रह जनवरी को। और ये सेलिब्रेट कब से किया जा रहा है, ये नाइनटीन फोर्टी नाइन से सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो ये चीज़ भी आपको पता होना चाहिए। और इस साल सेलिब्रेट किया जाएगा सेवेंटी फिफ्थ आर्मी डे। और अगर मैं आपसे बात करूं ये फर्स्ट टाइम कहाँ पे हो रहा है, फर्स्ट टाइम हो रहा है ये बेंगलोर में, ठीक है। पहले कहाँ पे हुआ करता था, ये हुआ करता था दिल्ली में। सेवेंटी फोर बार हुआ कहाँ पे, दिल्ली में, और सेवेंटी फिफ्थ वाला हो रहा है कहाँ पे, अपना बेंगलुरु में। अगर मैं आपसे बात करूं कि ये सेलिब्रेट क्यों किया जाता है, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके दिमाग में अब भी यही घूम रहा होगा। ये सेलिब्रेट किया जाता है recognition of M Cariappa, recognition of M Cariappa. अब आप पूछेंगे सर एम करिप्पा जी कौन है, तो एम करिप्पा जी हैं अपने first commander chief of Indian army. First commander chief of Indian army कौन थे, एम करिप्पा जी। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर नाइनटीन सिक्सटी फाइव में एक चीज़ बताता हूं मैं, नाइनटीन सिक्सटी फाइव में कमांडर इन चीफ को, कमांडर इन चीफ की जो पोस्ट थी उसको चेंज क्या कर दिया गया, उसको चेंज कर दिया चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। ये आपको पता होना चाहिए कि नाइनटीन सिक्सटी फाइव में ये चेंज कर दी गई थी पोस्ट। अगर मैं आपसे बात करूं कि अभी recently chief of army staff कौन है, तो वो कौन है, अपने मनोज पांडे, जनरल मनोज पांडे जी, ठीक है। और बेंगलोर में और क्या होने वाला है, बेंगलोर में एक आपको पता होगा ए, एरो इंडिया, ठीक है, एरो इंडिया जो कि फोर्टीन्थ एडिशन वो कहाँ पे होगा, वो होगा बेंगलुरु में, ठीक है। और यूथ इंडिया उसका पता ही आपको, यूथ इंडिया का।
और ये होगा बेंगलुरु में, तो ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्या हुआ है कल, एक सौ छप्पन किलोमीटर की रफ्तार से ये फेंकी गई गेंद, ठीक है, किसके द्वारा? तो ये फेंकी गई उमरान मलिक के द्वारा। उमरान मलिक जो कि जम्मू एंड कश्मीर के हैं, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर के हैं, और किसके अगेंस्ट फेंकी गई? ये फेंकी गई श्रीलंका के, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं टॉप थ्री फास्टेस्ट डिलीवरी के जो रिकॉर्ड होल्डर्स हैं वो कौन कौन है, एक तो है शोएब अख्तर, शोएब अख्तर जो कि जिन्हें हम रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से भी जानते हैं, रावलपिंडी एक्सप्रेस। इनकी जो स्पीड है, इनकी जो स्पीड है अराउंड एक सौ इकसठ पॉइंट थ्री है, ठीक है। और सेकंड पे है, यहाँ पे थोड़ा गलत लिख दिया था मैंने, सेकंड पे है शॉन शॉन टेट, ठीक है, शॉन टेट। ये कौन सी कौन सी टीम से है? ये है ऑस्ट्रेलिया से, और जो इनकी स्पीड थी एक सौ इकसठ पॉइंट वन। और एक एक और है ब्रेटली, आपने नाम सुना ही होगा इनका, ब्रेटली। ब्रेटली कौन सी टीम से खेलते थे? ऑस्ट्रेलिया से, और इनकी स्पीड थी एक सौ साठ पॉइंट एट। तो ये कौन बन चुके हैं? उमरान मलिक, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अपने देश का ये भविष्य है और काफ़ी अच्छा करेंगे, ऑन the performance देंगे अपने भारतीय क्रिकेट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीकली ड्रिल सीरीज काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हैं और अगर आप डेली CURRENT AFFAIRS पढ़ते हैं तो ये this is the best series for your revision purpose as well. तो आपसे विदा लेता हूँ। This video is presented by me, my name is Sagar Gupta. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए please hit the like button. जय हिंद, जय भारत।